आज ना हम लोग मेथी की मठरी बनाना सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं उसके लिए क्या क्या चाहिए। उसके लिए मैंने मेथी को ना धो के बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लिया है और उसको कट कर लिया है। कट करके मैंने धो के बिल्कुल अच्छे से साफ़ करके रख दिया है और ये कढ़ाई में मैंने एक चम्मच ऑयल डाला है, लहसुन डाला है और जीरे का तड़का डाला है। मेथी को मैं अच्छे से भून लूँगी, फ्राई कर लूँगी और ये आटा है जो कि मैदा है, गेहूँ का आटा है। और सूजी है, ये तीनों को बराबर हिस्से में लेना है। ऑयल से इसको मोइन कर लेना है। ऑयल थोड़ा ज़्यादा रख के इसमें मोइन अच्छे से करना है ताकि ये इसका मोइन जितना अच्छा होगा ना, उतना ही ये क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। तो इसका मोइन मैंने कर लिया है। अब इसमें मैं जो भी मसाले हैं ना वो डालूँगी। नमक डाल दिया है मैंने इसमें। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है। मिर्ची पाउडर डाल दिया है। मिर्ची भी आप अपने हिसाब से डालो और हल्दी पाउडर डाला है इसमें मैंने। गरम मसाला डाल दूँगी। जीरा डाला है इसमें। जीरा भी बहुत ज़रूरी है। अब अगर आप चाहो तो अजवाइन भी डाल सकते हो क्रश करके। अजवाइन भी मैंने डाला है इसमें क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है, आता है। और जो मैंने मेथी भून के रखा था ना, उसको मैं इसमें डाल दूँगी और आटा जैसा एक कड़क सा डो बना लूँगी। ये डो मेरा बन के तैयार हो गया है। इसको 10 मिनट के लिए मैं सेट करने के लिए छोड़ दूँगी। और ये मैदा है और देसी घी है जिसको मैं अच्छे से मेल्ट कर मिक्स कर लूँगी। और इसकी मैं लोई बना लूँगी। और बड़ी बड़ी रोटी जो बेलते हैं ना, रोटी बनाते हैं बड़ी वाली रोटी, वैसा मैं रोटी बना लूँगी। और जो मैदा घी का वो किया था ना, वो इस पर ग्रीस करती जाऊँगी, हाथों से अच्छे से लपेटती जाऊँगी और इसको फोल्ड कर लेना है। तो एक साइड में मैं अच्छे से घी और मैदा का घोल लगा दूँगी और फिर इसको फोल्ड कर देना है, फिर वापस लगाना है, फिर वापस इसको फोल्ड करना है। तो एक साइड लगाते जाना है, फिर फोल्ड करते जाना है। तो इससे ना ये बहुत ही अच्छा बनता है, क्रंची बनता है, मठरी और चाय के साथ ना बहुत ही अच्छा लगता है ये। नाश्ता बहुत अच्छा हो जाता है, इसलिए मैंने सोचा इस बार पराठा नहीं, चलो इसकी मठरी ही बनाते हैं। तो आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ। तो इसको मैं बेलन से हल्के हाथ से ना वेल लूँगी ताकि ये थोड़ा और लंबा हो जाए और चौड़ा हो जाए। फिर उसके बाद मैं इसको चक्कू से कट कर लूँगी। और जो मोटा चाहिए तो आप मोटा कट करो, पतला चाहिए तो पतला कट करो। पतला आ, मैंने पतला पतला कट किया है और इसको उंगली से ना वो प्रेस कर देना है ताकि ये थोड़ा चपटा हो जाए। तो सबको मैं काट लूँगी और काट के मैंने उंगलियों से प्रेस कर दिया है ताकि ये थोड़ा चपटा हो गया है। और फिर उसके बाद इसको तल लेना है। तो मेथी से ना ये बहुत ही अच्छा स्नैक्स बन के तैयार हुआ है, तो आप लोग भी बनाइएगा ज़रूर, एक बार ट्राई करिएगा। कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम करके रखा हुआ है और ऑयल बहुत ज़्यादा मतलब आँच बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, धीमे आँच पे ही इसको तलना है ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी तल जाए और कच्चा ना रहे।
एक एक करके सबको डाल दूँगी मैं। और कलर भी इसका बहुत ही अच्छा आया है, एकदम दुकान जैसा बना था। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। बिल्कुल धीमी आंच पे इसको सुनहरा तल लेना है। तो बस ये बहुत ही अच्छा कलर आया है, आप लोग देख सकते हो बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और बाकी का जो भी है ना उसको भी मैं वैसे ही तल लूँगी धीमी आंच पे। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सबसे ज़रूरी बात फुल वॉच करके देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।